नमस्कार, SM news में आपका स्वागत है। बहुत सारे लोगों को ये मानना था कि सपा और बसपा का गठबंधन होगा कि नहीं। सपा और बसपा का गठबंधन बहुत जोरों से हुआ है और बहन कुमारी मायावती ने अपनी इच्छा अनुसार अपनी सीटों को लिया है। बिल्कुल भी देरी ना करते हुए हम आपको बता दें कि बहन कुमारी मायावती ने वो सीटें ली हैं जिन पे वो बहुत अच्छे से अपनी जीत को हासिल करेंगी। उनके बहुमत के बिना नहीं बन पाएगी देश के अंदर सरकार। सपा और बसपा के मजबूत गठबंधन से लोगों की उम्मीदें बहुत अच्छे से जग गई हैं। हम आपको बता दें कि बहन जी ने जो सीटें ली हैं वो कहां कहां से ली हैं और बसपा ने कहां से सीटें ली हैं वो भी हम आपको बता दें। बहन जी ने ये प्रेस रिलीजिंग अपनी तरफ से ऑफिशियली साइट से लॉन्च कर रही है और उन्होंने लिखा है, उत्तर प्रदेश में जो सन 2019 में जो होने वाले लोकसभा चुनाव हेतु बहुजन समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष सुश्री मायावती जी एवं samajwadi party के राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री akhilesh yadav जी ने द्वारा तय की गई सीटों का विवरण इस तरीके से है। ये आप देख सकते हैं कि जो सपा पार्टी की सीटें हैं वो कहां से ली है, यानी कि जो यादव परिवार या सपा पार्टी, मुलायम सिंह यादव की जो पार्टी है सपा, akhilesh yadav जिसका नेतृत्व करते हैं, उसके अंदर कैराना से सपा है लड़ रही हैं और मुरादाबाद से सपा के हैं और रामपुर से सपा है, संभल से भी सपा के उम्मीदवार उतरेंगे और गाजियाबाद से भी सपा के, हाथरस से भी सपा का है यहाँ पर और फिरोजाबाद से भी है सपा का। हम आपको थोड़ा सा और जूम करके दिखा देते हैं इसको, ये आप अच्छे से इसको देख पाएंगे। ये मैनपुरी से भी हैं, एटा से भी हैं, बदायूं, बरेली, पीलीभीत, खीरी, हरदोई, उन्नाव से हैं, लखनऊ से हैं, इटावा से भी हैं। इटावा से रिजर्व सीट है, ये देख रहे हैं आप, SC seats है ये वाली। इटावा से रिजर्व सीट है, हरदोई से रिजर्व सीट है और हाथरस से भी रिजर्व सीट है। ये वाली सारी सीटें हैं जो हैं ये सपा को जा रही हैं। और हम आपको अगले उस पर दिखा देते हैं, आप यहाँ पे देख पाएंगे जो यहाँ पे 37 सीट्स जो मिली हैं वो सपा के पाले में गई हैं, जो कौशाम्बी से हैं, फूलनपुर से हैं, इलाहाबाद से हैं, बाराबंकी से हैं, फैजाबाद से हैं और गोंडा से हैं और महाराजगढ़ से हैं, गोरखपुर से हैं और कुशीनगर से हैं, आजमनगर से हैं, बलिया से हैं, चंदौसी से हैं, वाराणसी से हैं, मिर्जापुर से हैं, मिर्जापुर से हैं, सॉरी। तो ये सारी सीटें आप देख रहे हैं कि 37 सीट जो हैं वो बहन जी ने सपा सरकार को दी हैं उनको लड़ने के लिए। और ये बहुजन समाज की सीटें जो हर एक कोई जानना चाहता है कि ये कहाँ से मिल रही हैं, जो बहन जी का और बसपा का बहुत मजबूत माने वाली जगह है वो है सहारनपुर से हैं, सहारनपुर से आप देख रहे हैं, सहारनपुर से है, बिजनौर से है, नगीना से है और ये नगीना वाली सीट रिजर्व है। अमरोहा से है, अमरोहा बसपा का बहुत मजबूत रहा है। और मेरठ से है, गौतम बुद्ध नगर जो बसपा की बहुत मजबूत सीट मानी जाती है। बुलंदशहर भी बहुत मजबूत सीट मानी जाती है। अलीगढ़ से हैं, आगरा में मजबूत उम्मीदवार वहां पर रहते हैं हमेशा। फतेहपुर सीकरी से हैं, आंवला से हैं, शाहजहांपुर से हैं और ये भी आपकी रिजर्व सीट है। आप देख रहे हैं रिजर्व सीट पे जो है वो ऑलरेडी काफ़ी अच्छी सीट पे रिजल्ट्स निकल के आते हैं। और हम लोग अगली सीट पे जाएंगे तो यहाँ पे भी आप देखेंगे ये दोहरा से भी हैं, सीतापुर से हैं और यहाँ पे मोहनलालगंज से हैं, सुल्तानपुर, प्रतापगढ़ बहुत अच्छा सा रहा है, फर्रुखाबाद रहा है, अकबरपुर, जालिन और फतेहपुर, अम्बेडकर नगर जो हमेशा से मजबूत मानी जाती हैं सीटें। और ऐसे बहुत सारी हैं, मछलीपुर से हैं, गाजीपुर से हैं, भदोही से हैं। और ये वो प्रेस रिलीजिंग है जो बहन जी ने अपनी ऑफिशियली साइट से लॉन्च करी है। यहाँ पे बहन जी के खुद के सिग्नेचर हैं। यहाँ पे आप देख रहे हैं akhilesh yadav जी के सिग्नेचर हैं जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं samajwadi party के। तो अब इस गठबंधन से टोटल ये नजर आता है कि जिसने जिसको जो चाहा था उसको वो वाली सीटें मिल गई हैं, यानी कि सपा ने भी अपनी इच्छा अनुसार सीटें ली हैं और बसपा ने भी अपनी इच्छा अनुसार सीटें ली हैं। 37 सीट्स इस पे होती हैं सपा की और 38 सीट ली हैं बसपा ने। और इसी को देखते हुए मुलायम सिंह यादव भी थोड़े से नाराज हो गए थे कि उन्होंने कहा था कि जब हमारी पार्टी खुद ही 80 सीटों पे चुनाव लड़ती थी, लेकिन उन्होंने अखिलेश जी ने उनकी एक नहीं सुनी और फिर भी बहन कुमारी मायावती के साथ गठबंधन किया और बहुत मजबूत तरीके से गठबंधन देखने में नजर आ रहा है। लोगों को बहुत अपेक्षा है और इस गठबंधन को देखते हुए बसपा और सपा का गठबंधन, मजबूत गठबंधन देखते हुए जो सब सीटों का डिस्ट्रीब्यूशन हुआ है वो बहुत अच्छे से हुआ है। इस को देखते हुए बीजेपी के लोग भी अचंभित रह गए हैं कि वो अपने खेमे से कौन कौन से योद्धाओं को लड़ाएं और जाति समीकरण को देखते हुए अब उनको अपनी फेरबदल अवश्य करनी पड़ेगी और कांग्रेस और बीजेपी को अब कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा करारी हार खानी पड़ सकती है। ये गठबंधन इतना मजबूत गठबंधन है जिसपे लोगों की बहुत तीखी नजर थी और सारे देश की नजर ही नहीं पूरी दुनिया की नजर उत्तर प्रदेश पे थी कि ये कौन सा गठबंधन रहेगा और कौन सी सीट से किसको उतारेंगे, ये देखना था। तो ये गठबंधन बहुत मजबूत गठबंधन है जिससे बहुत सारी उम्मीदें लोगों को नजर आती है और लगता है कि सपा और बसपा के मजबूत गठबंधन से बहन कुमारी मायावती का प्रधानमंत्री बनना बहुत आसान हो गया है। ऐसे ही सभी खबरों पर नजर बनाए रखने के लिए हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए ताकि आप देख सकें सभी खबरें और उससे पहले। अगली खबरों तक नजर बनाए रखने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए ताकि लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन, लेटेस्ट खबर आपके पास सबसे पहले पहुंच सके।